लास्ट वीडियो में हमने देखा वीडियो नंबर वन और वन ओ वन में कि हमने पांच वर्ब्स की बात की। अरेंज से क्या होता है, डेटा सॉर्ट करते हैं असेंडिंग या डिसेंडिंग। सिलेक्ट से क्या होता है, कॉलम को सिलेक्ट करते हैं, कौन सा फर्ज करें हमें दो कॉलम्स चाहिए तो हम दो कॉलम्स रख लेते हैं। म्यूटेट से न्यू वेरिएबल कैलकुलेट करना हो तो फिल्टर रो पे कंडीशन होती है और समराइज होता है डेटा की समरी के डिफरेंट फंक्शंस के लिए। आज हम एक बड़े रिच डेटा सेट को देखने जा रहे हैं और वो डेटा है gap minder. Gap minder dot O R G एक बड़ी ज़बरदस्त डेटा से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है, वो आप उसमें से वो डेटा ज़रूर देखिएगा। मैंने आपसे ये बताया था, आपको ये बताया था कि इंस्टॉल डॉट पैकेजेस वैसे ही है जैसे हम एक बल्ब इंस्टॉल करते हैं और उसके बाद लाइब्रेरी क्या होती है, और ये एक ही दफ़ा करना होता है, और लाइब्रेरी क्या होती है जैसे बटन ऑन करके हम उसको अपने लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों लाइब पैकेजेस मेरे इंस्टॉल्ड हैं, तो इसलिए इस वक्त मुझे इंस्टॉलेशन की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ बटन उनको रिकॉल कर रहा हूँ, लाइब्रेरी गैप माइंडर। तो गैप माइंडर लाइब्रेरी जब मैंने रिकॉल की तो गैप माइंडर डेटा इसके इनसाइड बिल्ट इन है। अब अगर मैं यहाँ पे गैप माइंडर डेटा देखूं तो यहाँ पे आप देखिए तो आपके पास ये सारा डेटा है, एक हज़ार सात सौ चार ऑब्जर्वेशंस हैं और छः कॉलम्स हैं। अच्छा, अब ये डेटा बेसिकली 1952 से स्टार्ट होता है, 1952, और हर पांच साल के गैप के साथ ये डेटा आपको 192 कंट्रीज का ये इस तरह से आपको जो है अवेलेबल है अप टू 2007। तो हम देखते हैं कि ये डेटा को अगर हमें ग्लिम्प्स, आज मैं एक छोटी सी और चीज आपको शो करने जा रहा हूं। ग्लिम्प्स क्या होता है, डेटा का एक सरसरी सा जायजा क्या है, डेटा के एक ओवरव्यू ले रहे होते हैं। तो एक ओवरव्यू लेने के लिए हम क्या करते हैं, गैप माइंडर। तो गैप माइंडर तो डेटा का नाम हो गया, और लास्ट टाइम मैंने बताया था पाइप ऑपरेटर, देन, देन क्या करो, ग्लिम्प्स मांग लो, तो ये ग्लिम्प्स आ गया। तो ये बेसिकली यहाँ पे देखिए तो वो ये कह रहे हैं यहाँ पे छह वेरिएबल्स हैं। कंट्री फैक्टर वेरिएबल है, हालांकि इसको वैसे करेक्टर वेरिएबल कहना चाहिए। कॉन्टिनेंट फैक्टर वेरिएबल है, ईयर जो है ये एक इंटीजर वेरिएबल है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कंटिन्यूस वेरिएबल है, पॉपुलेशन कंटिन्यूस वेरिएबल है, और GDP per capita double variable है। तो इंटीजर या डबल वेरिएबल्स हैं, तो न्यूमेरिकल वेरिएबल्स हैं। अब हम अपने वही पांच चीजें आज हम गैप माइंडर डेटा और इसके बाद में अलिफ ऐलान डेटा जो पाकिस्तान के डिफरेंट जो है वो प्राइमरी स्कूल्स का डेटा है, अलिफ ऐलान ऑर्गेनाइजेशन ने कलेक्ट किया था, उसको आपके साथ डिमॉन्स्ट्रेट करूंगा, चाहे इस वीडियो में या इससे नेक्स्ट वाली में। तो वो हमारा अपना लोकल डेटा होगा, whereas at the moment मैं गैप माइंडर डेटा के साथ चल रहा हूं। तो अब देखिए बाज़ औक़ात डेटा ऐसा होता है कि उसके किसी एक पर्टिकुलर सेट ऑफ वेरिएबल्स को हमें सिलेक्ट करना होता है। तो अब हमने ये कहा कि सिलेक्ट से क्या होना है, कॉलम सिलेक्ट होना है। तो आप देखें तो यहाँ पे एक कॉलम है जीडीपी पर कैपिटा, एक कॉलम है लाइफ एक्सपेक्टेंसी। अब हम उसे ये कह रहे हैं कि gap minder gap minder then ये क्या है? देन इसके बाद आप न्यू लाइन में जा सकते हैं सिलेक्ट कंट्री तो एक तो आप कंट्री सिलेक्ट कर लो, और क्या सिलेक्ट करो? एक ऐसी चीज़ जिसमें पर का वर्ड यूज़ हुआ हो तो आप देखिए क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए दो चीज़ें सिलेक्ट होगी, एक कंट्री वेरिएबल सिलेक्ट हो गया और एक जीडीपी पर कैपिटा यूज़ हो गया। अब आपको पता है जब 5000 7000 वेरिएबल्स डेटा में होते हैं तो उसमें ये होता है कि फ़र्ज़ करें हमें सिर्फ़ सेक्शन टू के वेरिएबल्स चाहिए तो हम यहाँ पे लिख देंगे एस सी टू यानी कि फ़र्ज़ करें वो वेरिएबल सेलेक्ट हो रहा है एस ज़ीरो टू से तो हम यहाँ पे लिख देंगे कंटेन्स एस ज़ीरो टू तो हर वेरिएबल जहाँ एस ज़ीरो टू लिखा होगा वो वेरिएबल सेलेक्ट कर लेगा। अब एक हमने कहा था कि फ़िल्टर क्या होगा, अब ये डेटा मैंने जैसे कहा कि 1952 का एक सौ वन नाइन्टी टू कंट्रीज़ का है 1957 का 192 कंट्रीज़ का है 2007 का 192 कंट्रीज़ का, का डेटा है। तो अब हम इसमें से सिर्फ़ 2007 वाला डेटा रिटेन करना चाहते हैं। तो अब सिर्फ़ वो रो सिलेक्ट कर लो जो कि year equal to nine two thousand seven है। तो उसके लिए हमने क्या कमांड यूज़ की थी? फ़िल्टर। तो ये देखिए गैप माइंडर, देन ये क्या है? पाइप ऑपरेटर। तो पाइप ऑपरेटर क्या करता है? कनेक्टर है। ये इससे नीचे जो है, ये मैं इसको ऊपर भी लिख सकता था, ऐसे भी लिख सकते हैं आप, कंटिन्यू भी यहाँ पे भी लिख सकते हैं, कोई मसला नहीं है। फ़िल्टर कर दो, क्या चीज? सिर्फ़ वो साल सेलेक्ट कर लो जो 2007 का है। तो आप देखो तो यहाँ पे अब आपके पास सिर्फ़ 2007 वाला डेटा सारे कंट्रीज़ का आ गया, सारे कंट्रीज़ का 2007 वाला डेटा आ गया। और मैं 192 कह रहा था, सॉरी, ये 142 कंट्रीज़ का डेटा है, छह वेरिएबल्स पे। अब मैं चाहता हूँ कि ये बेसिकली क्या हो कि इसमें से मुझे लाइफ एक्सपेक्टेंसी मुझे ना सेलेक्ट करूँ, बाकी वेरिएबल्स कर लूँ। तो क्या किया मैंने, गैप माइंडर फ़िल्टर करो 2007 डबल इक्वल लिखना है, डबल इक्वल लिखना है, लास्ट टाइम भी मैंने आपसे बात की थी। पाइप ऑपरेटर लगाओ और सिलेक्ट कर लो। अब लाइफ एक्सपेक्टेंसी फर्ज करो आपको नहीं चाहिए तो आप माइनस लाइफ एक्सपेक्टेंसी लिख दिया। अच्छा, original data gap minder as it is आपके पास ऊपर अवेलेबल है। अगर आपको नहीं यकीन आ रहा तो लुक here, अगर मैं यहाँ पे ये देखूँ, ये सारा जो कुछ कर रहे हो तो गैप माइंडर, तो अगर इसका मैं ग्लिम्प्स मांगू तो ये उसी तरह से 1700 कुछ ऑब्जर्वेशंस उसी तरह से मौजूद हैं। जब तक आप इस डेटा को एक नया असाइनमेंट ऑपरेटर नहीं दोगे, जो लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था, लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, उस वक्त तक ये डेटा वैसे का वैसा रहेगा। तो जैसे हमने वहां पे स्कोर शार्ट, तो इस तरह से ये आपके पास है। अब हम देखें, it's, it's, it's very simple, simple. Gapminder एक डेटा है, क्या है इस बात को समझिएगा। गैप माइंडर एक डेटा है, उसमें से हमने क्या किया, फिल्टर कर लिया सिर्फ वो डेटा जो कि 2007 का है, डबल इक्वल 2007 का है। उसमें से आगे हमने क्या किया, 2007 का जो, जो डेटा डिस्प्ले हो रहा था, हमने कहा उसमें से लाइफ एक्सपेक्टेंसी को नहीं सिलेक्ट करो, लाइफ एक्सपेक्टेंसी को नहीं सिलेक्ट करो, माइनस लाइफ एक्सपेक्टेंसी आ गया। इसमें से देन क्या करो, रीनेम कर दो किसको, जीडीपी पर कैपिटा को rename GDP underscore per capita equal to GDP per capita, sorry GDP per capita. तो ये देखें आपके पास ये रीनेम होके आ गया। आप चाहते हो कि तो इसकी ग्लिम्प्स आ जाए तो आप इसके आगे ग्लिम्प्स, तो ये देखिए एक जैसे ह्यूमन ब्रेन इंग्लिश रीडिंग करते हैं वैसे चल रहा है। तो ये 142 तो फाइव सिक्स वेरिएबल्स की बजाय 5 वेरिएबल सेलेक्ट हुए हैं। तो इसको आप चाहे वो जो है नाइस कोड देने के लिए हम पाइप ऑपरेटर के बाद अगली लाइन में शिफ्ट हो जाते हैं। तो अब देखिए मैंने तीन चीजें एक ही गो में कर ली। पहले गैप माइंडर डेटा का नाम लिया, उसमें से 2007 वाला डेटा एक्सट्रैक्ट कर लिया, उसमें से 6 में से 5 वेरिएबल्स रख लिए और उनमें से एक को रीनेम कर दिया। नेक्स्ट देखते हैं, यहां पे हमने क्या किया, गैप माइंडर, उसी तरह से वो फिल्टर, उसी तरह से सिलेक्ट। एक था कि हम इसको एक नया डेटा नाम दे देते और सिर्फ लास्ट वाला ये वाला ऑपरेटर लगा देते। तो हमने क्या किया, पहले ये वाला, ये तो असल में सीख रहे हैं, वैसे तो आप एक ही कमांड में ये सारा कर लेंगे। सिलेक्ट आ गया तो फिल्टर भी आ गया, सिलेक्ट भी आ गया, रीनेम आ गया, और तीसरा वर्ब हमने पढ़ा था म्यूटेट। म्यूटेट क्या है, जीडीपी। तो टोटल जीडीपी किसके इक्वल होता है भाई, जीडीपी पर कैपिटा होता है जीडीपी डिवाइडेड बाई पॉपुलेशन। तो टोटल जीडीपी क्या होगा, GDP per capita multiplied by population. तो हमने एक नया वेरिएबल कैलकुलेट कर लिया। तो यहाँ पे क्या हो गया, आपके पास एक नया वेरिएबल कैलकुलेट हो गया। अब आप दो एक और वेरिएबल कैलकुलेट करना चाहते हो, आप कहते हो जी जो कॉन्टिनेंट है उसमें हम सिर्फ और सिर्फ वो वेरिएबल, उसका नाम आप दे दें यूरोप, और आप उसका एक जो है वो कॉन्टिनेंट आप कहते हैं डबल इक्वल, यहां तक तो सारा वैसे का वैसा है।
फिर पाइप ऑपरेटर लगाया, अगली लाइन में जाके आपने लिख दिया म्यूटेट। म्यूटेट क्या है? एक नया वेरिएबल कैलकुलेट करो और वो किसके इक्वल है? कॉन्टिनेंट, और वो उस पे कंडीशन क्या है? Double equal Europe, double equal Europe. तो अब आप देखेंगे अगर इस डेटा को मैं व्यू भी कर लूं, यहां पे देखिए इतनी ये एक ह्यूमन फ्रेंडली जो है ना वो एक चीज है। अब ये देखें यूरोप पहले नहीं था, अब ये यूरोप आपके पास आ गया, जहां जहां यूरोप है वहां पे ट्रू हो जाएगा। ये देखें अल्बानिया यूरोप में है तो ट्रू हो गया, जहां यूरोप नहीं है वहां पे फॉल्स हो जाएगा। कंट्रोल डब्ल्यू से ये वाली विंडो मैंने क्लोज कर दी। Gap minder, filter, gap minder, pipe operator, filter, this one life expectancy को हम फर्ज करें सिलेक्ट नहीं कर रहे, pipe operator, rename, mutate, mutate, और अब आपने यहाँ पे वैसे जरूरत नहीं थी इस वाली चीज की क्योंकि हमने ऊपर माइनस लाइफ एक्सपेक्टेंसी कर दिया था। एनी how, तो ये वेरिएबल्स आपने सिलेक्ट कर लिया और इस पे पाइप ऑपरेटर लगा के हमने क्या किया, हमने कहा जी यूरोप कैटेगरी एक केस when बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, जहां जहां ट्रू आया उसको यूरोप का नाम दे दो, जहां जहां फॉल्स आया उसको not Europe का नाम दे दो। तो ये एक आप अगर इसको व्यू करेंगे तो अब आपके लिए एक और इजी वे हो जाएगा उसी डेटा को देखने का। तो यहाँ पे देखें आपकी मर्जी, आप उसको लेटर्स में दे सकते हैं, not Europe, Europe, not Europe. तो आपने वो जो ट्रू फॉल्स था उसको आपने जो है ना एक नया नाम दे दिया यूरोप, नॉन यूरोप। तो आप देखें तो हमने एक ह्यूमन फ्रेंडली वे से पढ़ा। गैप माइंडर एक बड़ा डेटा है, उसमें से फिल्टर लगा दिया सिर्फ ईयर डबल इक्वल 2007, उसमें से वो वेरिएबल जो हमें नहीं चाहिए उसको माइनस कर दिया, उसको माइनस लिख दिया। सिलेक्ट, सिलेक्ट क्या करता है? कॉलम्स में से सिलेक्शन करता है। फिल्टर क्या करता है? रोज में से सिलेक्शन करता है। नया वेरिएबल रीनेम करना है तो रीनेम, आपने नया वेरिएबल कैलकुलेट करना है तो म्यूटेट, उसके बाद फिर आपने उसको म्यूटेट, तो ये आप जितने जीचे म्यूटेट यूज कर सकते हैं या विद इन म्यूटेट बहुत सारे कॉमा लगा के कर सकते हैं। तो हमने इस वक्त ये चार पांच छह चीजें एट ए टाइम कर ली। अगर आपको सिर्फ यही डेटा चाहिए था तो आप ये करें कि आप इसको एक नया असाइनमेंट ऑपरेटर दे दें। अब इसको मैं कह दूं ना gap, gap minder Europe, EU लिख दें, तो अब ये एक नया वेरिएबल स्टोर हो गया और रिजल्ट्स भी नहीं डिस्प्ले होंगे। क्यों? क्योंकि अब मेरे पास इसको हमने नेम दे दिया है। तो नेम देने के दो वेज हैं, एक ये है, एक आपके पास नेम देने का ये तरीका है।
अब यहाँ पे इसको हम रिवर्स ऑर्डर में पढ़ते हैं। एक नाम देने का, असाइनमेंट ऑपरेटर देने का ये वाला है। तो अगर आप नेम दे देंगे तो वो रिजल्ट प्रिंट नहीं होगा और आप जब तक आप उसको दोबारा से लिखते नहीं हैं। तो अगर नेम देना चाहें तो आप इसको नया नेम दे सकते हैं। गैप माइंडर नेम नहीं देना, वरना फिर आपका ओरिजिनल डेटा जो है वो लॉस्ट हो जाएगा। अदरवाइज गैप माइंडर डेटा आपका ओरिजिनली एज इट इज रहेगा। तो अब आप देखें, हम चाहते हैं कि जी वो जो जीडीपी है वो अरेंज हो जाए, यानी कि यूरोप, नॉन यूरोप और वो सारे का सारा। तो हमने ये बाकी सारे स्टेप्स एज इट इज जो ऊपर लिए थे, और जब आप थोड़े से थोड़े से यूज टू हो जाएंगे, आप ये सारी चीजें एक ही गो में करेंगे। और ये पाइप ऑपरेटर, और आपने एक चीज हमने लास्ट लेक्चर में भी देखी थी, अरेंज कर लें। तो ये देखिए हमने जीडीपी अरेंज कर लिया। तो अगर इसको व्यू करूं तो इसका क्या मतलब है, माइनस जीडीपी का मतलब ये है कि हमने सबसे ज्यादा जिसका जीडीपी है वो जो है सबसे ऊपर रख लिया। तो आप देखिए तो सबसे ज्यादा जीडीपी किसका है, यूनाइटेड स्टेट्स का, और वो नॉट यूरोप है, चाइना नॉट यूरोप है, जापान नॉट यूरोप है, इंडिया। ये जीडीपी पर कैपिटा नहीं है, प्लीज बी केयरफुल। मैं इस वक्त हमने जिस बेस पे किया है वो टोटल जीडीपी की बेस पे किया, जीडीपी पर कैपिटा के लिहाज से डिफरेंट स्टोरीज आ जाएंगे। तो यहाँ पॉपुलेशन से अभी डिवाइडेड नहीं है, तो इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो अब डेफिनेटली उसका जब इवन जो है दो हजार डॉलर पर जीडीपी पर कैपिटा है, तो उसको जब एक अरब और कुछ आबादी से मल्टीप्लाई करेंगे तो बहुत बड़ा जीडीपी आ जाता है। लेकिन अदरवाइज अगर पॉपुलेशन से डिवाइड करें तो जर्मनी, यूके, ये बहुत, यूएस, ये बहुत आगे होंगे एज कंपेयर टू इंडिया। ठीक है, China will be somewhere in the middle. अब आप देखें तो ये आपके पास आ गया। अब आप यहाँ पे चाहते हैं कि जी अच्छा, फर्ज करें आप चाहते हैं 2007 हो, दैट्स यहाँ पे हम एक अपने तौर पे काम कर लेते हैं, जीडीपी गैप माइंडर, और हम कहते हैं जी फिल्टर, आपने एक ईयर लिख लिया डबल इक्वल 2007 और एक आपने फिल्टर लगा दिया कंट्री, कंट्री किसके इक्वल है, सी ऑफ पाकिस्तान इंडिया। तो आप देखें आ, सो, कहीं फिल्टर, फिल्टर ये डबल इक्वल, ये देखिए कंट्री में डबल इक्वल नहीं लगाया था तो उसने मुझे एरर दे दिया। तो ये देखिए तो इंडिया का जीडीपी पर कैपिटा आ गया, पाकिस्तान का why not Pakistan, शायद अगली रो में नहीं, एक ही रो आई है। एनी हो तो इस तरह से आप चाहें तो आप इसको इस फॉर्म में किसी कंट्री के लिए भी कर सकते हैं। ओके, अब आप देखें तो हमने यहाँ पे क्या किया, वही सारे वेरिएबल्स यहाँ तक तो हम कर चुके थे लास्ट स्टेप में। अब आपने एक पाइप ऑपरेटर लगाया, आप एक ने, आपने कहा जीडीपी इन बिलियंस, यानी कि आपने वन बिलियन से डिवाइड कर दिया और आपने कहा पहली सिर्फ आठ वैल्यूज ले लो, स्लाइस कर लो और इसको नेम क्या दे दो, ये असाइनमेंट ऑपरेटर है। अगर पहले लगाएंगे तो ये डैश बाद में आएगा, उल्टा उल्टा हो जाएगा, और अगर बाद में लगाएंगे तो इस फॉर्म में हो जाएगा। और यूरोप, इसको अब आपने असाइनमेंट ऑपरेटर दे दिया, अब ये प्रिंट नहीं होगा। देखिए यहाँ पे मेरे पास कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, यहाँ पे मेरे पास कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ। तो मैं अब क्या करता हूं कि इसको मैं यूरोप ये दो हज़ार सात, तो ये मेरे पास अब जब तक मैंने उससे मांगा नहीं है उसने, और सिर्फ पहली आठ वैल्यूज मांगी थी तो उसने पहली सिर्फ आठ वैल्यूज दी हैं, क्योंकि यहाँ पे आपने लिखा था स्लाइस, यानी कि आप चाहो तो स्लाइस आप ये भी कर सकते हो ग्यारह से अठारह कर दो तो वो सिर्फ ग्यारह से अठारह वाली दे देगा। तो इट डिपेंड्स कि आप यहाँ पे क्या, ग्यारह से अट्ठासी कर दिया मैंने, ग्यारह से अठारह कर दें तो ये बेसिकली तो सिर्फ वो वाली दे देगा जो इलेवन से ऑनवर्ड है। तो this is how you can get slice से आपको जो सा डेटा चाहिए हो वो आप ले सकते हैं। अच्छा जी, ये प्लॉट्स को इस वक्त तो मैंने डिस्कस नहीं करना, लेकिन this is how awesome plots you can get. लेकिन जीजी प्लॉट के लिए आपको मेरी अगली वीडियोस का इंतजार करना पड़ेगा। इसके बाद मैं अली फिलान डेटा लेके तो पाकिस्तान के जो स्कूल्स की कंडीशन है, ड्रिंकिंग वाटर, इलेक्ट्रिसिटी एक्सेस और बाउंड्री वॉल कंडीशंस और इंफ्रास्ट्रक्चर और उन पे उन पे मेरी नेक्स्ट वाली वीडियो होगी। तो प्लीज कीप ऑन वॉचिंग और इसको प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। ये सारे के सारे कोड वीडियो लिंक में मैं नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, आप उस लिंक से डाउनलोड करके ये सारी प्रैक्टिस कर सकते हैं। Thank you for watching, take care.